हाई दोस्त आज हम पढ़ेंगे विलियम वर्ष्वर्थ की द्वारा लिखी गई पोवेमएर्व 7 जो लिरिकल बैलाड्स में पब्लिस्ट किया गया था 1798 में ये कभीता लिखा गया था विलियम केलबर्ट जो हमार जाप्वेट है विलियम वर्ष्वर्थ की दोस्त उनसे से परड़ हो जाने के बात ठीक है विल्यम वार्षवर्थ रोमांटिक पीडियोट की एक मेजर पोईट है इन्हें नेचर पोईट की नाम बे भी जाना जाता है और लेग पोईट भी इनका एक और नेम है ठीक है तो अब हम सुरू करते हैं विल्यम वार्षवर्थ यह सिंपल चाइल्ड एक साधरान सा बच्चा देट लाइटली ड्रॉज इस ब्रीथ जोकी खुब धीरे धीरे से सास ले रहा है एन्ड फिल्स इट्स लाइफ इन एवरी लाइम उसकी सरीर की हर हिस्से में जिन्देगी को मैसूस कर रहा है यह मौत के बारे में क्या जाने यह एक कोस्चन फर्स्ट स्टेंजा पर हमारा पोईट राख दिया एक कोस्चन ठीक है उसके बाद बोल रहे है I met a little cottage girl मैं एक छोटा सा cottage girl से मिला हूँ she was eight years old she said उसने बोला कि वो आठ साल का है her hair was thick with many a curl उसका जो बाल था गोंगरालू और घना ठीक है that clustered round her head जो गुच्छा में उसके सर से नीचे के और था she had a rustic woodland air and she was widely clad ओ एक गाउं के लेकी जार सा दिख रहा था और उसका जो ड्रेस था ओ बहुती धुल मिट्टीश में मिला हूँ था her eyes were fair and very fair उसकी जो आँख बहुती खुबशुरत था बहुती खुबशुरत her beauty made me glad उस खुबशुरती खुबशुरती poet को glad किया खुश कर दिया sisters and brothers little maid how many may you be poet ने बहुती इज़्यत से पुछा कि छोटी तुम्हारा कितने भाई बहन है how many कितना seven in all sat she said उसने बोला and wondering looked at me और मेरी तरफ घुम के देखा चकी धोके and where are they और वो कहां है I pray you till मैं पूछता हूँ तुम बाताओ she answered उसने जवाब दिया seven are we and two of us at Conway dwell हम साथ है और दो Conway में बस गए and two are gonna to see और दो समुंदर में चले गए two of us in the churchyard lie उनमें से दो churchyard में स्वई हुई है इसका मतलब है दो मार चुके है my sister and my brother मेरा बैहन और मेरा भाई and in the churchyard cottage और churchyard की cottage में I dwell near them मैं उनका साथ रहता हूँ with my mother मेरा मा के साथ you say that two at Conway dwell तुमने बोला दो Conway में बस गए and two are gone to see दो समुंदर में चले गए ये ये are seven I pray you tell तो फिर साथ कैसे हुआ मुझे बाताओ sweet maid पैरी छोटी how this maybe ये कैसे हो सकता है then did the little maid reply उसके बाद उस छोटी लेड़की ने बाताया seven boys and girls are we हम साथ लेड़का लेड़की है two of us in the churchyard lie उन में से दो churchyard में सोई हुई है beneath the churchyard tree churchyard की पेड की निचे you run about my little maid your limes they are alive if two are in the churchyard light then you are only five तुम क्या बोल रहे हो your limes they are alive तुमारा बाक की जो है वो जिन्दा है if two are in the churchyard light अगर दो churchyard में सोई हुई है then you are only five तो फिर तुम पांच हुए their graves are green they may be seen हो सकता है उनके कबर हरे दिखा रहा है ऐसा हो सकता है the little maid replied छोटी लेर्की ने जवाब दिया twelve steps or more from my mother's door door मेरा मा की दर्वाजा से बारा और उस से थोड़ा जादा दूर हो सकता है and they are side by side और वो लोग एक के बाद एक है तो फिर दोस्त आज इतना ही बाकी का हिस्सा मैं अगला वीडियो में बना होंगा ठीक है तो इतना अच्छे से पढ़ लेना ठीक है थैंक यू झाल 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 झाल